Hi friends, welcome to TechTube. Friends, TechTube में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Sanjay और आप देख रहे हैं TechTube. सो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है वो वीडियो है फोल्डर लॉक, यानी कि फाइल लॉक, और किसी भी फाइल को हाइड करना है, किसी भी फोल्डर को लॉक करना है। तो आज जो वीडियो होने वाला है टोटल उसी के ऊपर होने वाला है। आप अगर चाहते हैं कि आपका जो फाइल है, आपका फोल्डर है वो प्रोटेक्टेड रहे या फिर आपके सिस्टम में हाइड रहे, सेंसिटिव फाइल हो गई, कोई आपकी इंपॉर्टेंट फाइल हो गई, आप उसे चाहते हैं कि हाइड हो जाए, तो चलिए आज टोटल जो वीडियो है उसी के बारे में है। और हम लोग एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करेंगे और सॉफ्टवेयर के थ्रू हम लोग सारा प्रोसेस हम लोग करने वाले हैं। तो हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sanjay और आप देख रहे हैं TechTube। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, अब हमारा जो यहाँ पे ये चैनल है, हम लोग टेक्निकल रिलेटेड ही ये सब चीज़ें बनाते हैं और आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो चलिए यहाँ पे जो है कि सबसे पहले आपको क्या करना है, ब्राउज़र पे जाना है। आप किसी भी ब्राउज़र पे क्रोम, फायरफॉक्स या फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर वगैरह से जाके आपको यहाँ पे टाइप करना है ANVI folder locker. ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे ये आपको नाम यहाँ पे जो है कि ये आपको गूगल में टाइप करना है और यहाँ पे इसको फिर आपको सर्च करना है। जैसे ही फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पे सर्च करेंगे, आपके सामने यहाँ पे काफ़ी सारे लिंक्स आ जाएंगे। तो आपको ये सेकंड वाला जो लिंक है, सॉफ्ट वाला, ये जो दिख रहा है आप सॉफ्ट सोनिक, तो ये वाले लिंक पे आपको जाके यहाँ पे क्लिक करना है सेकंड वाले पे। और जैसे ही आप लोग यहाँ पे ये लिंक पे क्लिक करेंगे, आपके सामने यहाँ पे एक फ्री डाउनलोड फॉर विंडोज़, तो ये वाला जो ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप ये वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके यहाँ पे जो है कि ये जो सॉफ्टवेयर है, यहाँ पे जो डाउनलोड वाला प्रोसेस है यहाँ पे आपको आ जाएगा। और यहाँ पे जैसे आप ये देख सकते हैं, ये वाले ऑप्शन पे जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका जो सॉफ्टवेयर है वो यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। और डाउनलोड हो जाने के बाद ये देखिए, ऐसे ये सॉफ्टवेयर यहाँ से ये डाउनलोड हो जाएगा। जैसे कि मैंने यहाँ से इसको ये डाउनलोड कर लिया है। और डाउनलोड करने के बाद इसको आपको आपके सिस्टम में इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये आप किसी भी वर्जन में कर सकते हैं, लाइक चाहे वो आपका विंडोज़ 7 हो, विंडोज़ 8 हो या विंडोज़ 11 हो या विंडोज़ 10 हो, तो आप किसी भी सॉफ्टवेयर या किसी भी वर्जन में आप इसे ईजिली इंस्टॉल कर पाएंगे। तो चलिए हम लोग इसको इंस्टॉल करते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि किसी भी सॉफ्टवेयर को अगर आप रन करेंगे तो रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करिएगा। और एडमिनिस्ट्रेटर से रन करने का फ़ायदा ये है कि जो फाइल जो इंस्टॉल होगी या फाइल वो पूरी तरह आपको एक्सेस करने के लिए मिलेगा। तो चलिए हम लोग यहाँ पे रन एज एडमिनिस्ट्रेटर यहाँ पे क्लिक करते हैं। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं अभी नेक्स्ट का ऑप्शन आया है, आपको करना है नेक्स्ट और फिर यहाँ पे करना है इंस्टॉल। और ये सॉफ्टवेयर आपका जो है इंस्टॉल होगा। इसको आपको कर देना है ओके।
जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारी फाइल है अभी यहाँ पे ये इंस्टॉल हो गई है और हम लोग यहाँ पे फिनिश वाले बटन पे इसको फिनिश वाला ये करेंगे, फिनिश करेंगे। और यहाँ पे आप लोग जैसे देख सकते हैं हमारा जो सॉफ्टवेयर है यहाँ पे ये इंस्टॉल हो गया है और ये कुछ इंस्ट्रक्शन वगैरह आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि इसको क्या है, कौन सा वर्जन है और क्या क्या चीज़ें हैं इसमें। तो ये चीज़ें भी आप यहाँ पे रीड कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग चलते हैं सॉफ्टवेयर की तरफ बढ़ते हैं। जैसे ही आप इस सॉफ्टवेयर को ओपन करेंगे और सॉफ्टवेयर को ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। इसमें आपको पासवर्ड डालना है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं the set the master password case sensitive. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पासवर्ड आपको यहाँ पे डालना है, क्योंकि ये जो पासवर्ड होगा आप इसे अगर भूल जाएंगे तो आपकी जो फाइल है लॉक करने के बाद आप उसे अनलॉक नहीं कर पाएंगे। तो ये जो फाइल है ये आपको अच्छे से आपके माइंड में सेट करना है और अच्छे से आपको पासवर्ड यहाँ पे सेट करना है। और यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं आपको जो है कि ईमेल आईडी डालना है। सपोज अगर आप मान लीजिए आपका जो ईमेल आपका जो पासवर्ड है वो आप भूल जाते हैं, तो ये वाले ऑप्शन से आपका जो पासवर्ड है उसको आप रीसेट कर पाएंगे। तो चलिए हम लोग यहाँ पे सबसे पहले पासवर्ड डाल लेते हैं। यहाँ पे आपको कंफर्म पासवर्ड डालना है और फिर यहाँ पे आपको जो है कि आपका जो ईमेल आईडी है उसे आपको यहाँ पे डाल देना है। तो ईमेल आईडी और पासवर्ड डालने के बाद आपको यहाँ पे ओके प्रेस करना है। और यहाँ पे हमारा जो पासवर्ड है I think वो मैच नहीं हुआ है, तो हम लोग इसको फिर से डालेंगे। यहाँ पे पासवर्ड यहाँ पे मैच नहीं हो रहा है, फिर से हम लोग एक बार ट्राई करते हैं। आप किसी भी तरह का इसमें पासवर्ड डाल सकते हैं, न्यूमेरिक और सिंबल वगैरह, और जो भी आपको ऐसा लगे वो आपके हिसाब से यहाँ पे पासवर्ड आप डाल सकते हैं। तो अभी यहाँ पे ये देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने 3 अंक का जो है पासवर्ड डाला है। तो यहाँ पे कह रहा है कि नो लेस देन 6 कैरेक्टर, तो यहाँ पे कम से कम आपको 6 कैरेक्टर का आपको पासवर्ड देना है। तो ये मैंने यहाँ पे दे दिया। तो जैसे कि ये पासवर्ड देने के बाद आपको यहाँ पे जो है कि इसका जो इंटरफेस है ये यहाँ पे खुल जाएगा। और अभी आप चाहते हैं कि किसी भी फोल्डर या फाइल को लॉक करना, तो सबसे पहले ये जो प्लस वाला जो बटन है जहाँ पे ऐड करके लिखा हुआ है इस पर आपको क्लिक करना है।
और जैसे ही आप लोग ऐड वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो ये आपको आपकी जो फोल्डर है, आपकी जो फाइल है वो उस वाले लोकेशन पे लेके जाएगा और वहाँ पे जाने के बाद आपको वो जो फाइल है उसको सिलेक्ट कर लेनी है। सपोज़ मान के चलिए अभी मैं my computer में सी ड्राइव में या डी ड्राइव में, ई ड्राइव में, जो भी आपके ड्राइव में फाइल है वो आप वहाँ जाके उसको लॉक कर सकते हैं। तो चलिए मैं एक फ़ाइल ले लेता हूँ, जो कि मैंने फ़ाइल अभी यहाँ पे डेस्कटॉप पे रखी है, जैसे कि आप ये देख सकते हैं JPG digger photo recovery. इसको जो मैं कि यहाँ पे जो फोल्डर है मैं इसको ओपन करता हूँ और ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो हमारी फोल्डर है, हमारा फोल्डर यहाँ पे ओपन होने के बाद हम लोग यहाँ पे इसको टिक करेंगे और यहाँ पे टिक मार्क करने के बाद ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे। हाइड, लॉक, रीड ओनली, मतलब ये देखिए हाइड, आप यहाँ से जो आपकी फाइल है, आपका फोल्डर है उसको हाइड कर पाएंगे, लॉक कर पाएंगे। और रीड ओनली, तो रीड ओनली का क्या मतलब होता है कि जैसे कि आपकी कोई फाइल है वो सामने वाला उसको खाली रीड कर सकता है। रीड मीन्स कि उसको ओपन करेगा, उसमें कोई एडिट या फिर उसको कोई और भी उसमें दिक्कत वगैरह वो नहीं कर पाएगा। फाइल को खाली वो देख सकता है ओपन करके और उसके लिए कोई पासवर्ड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बट उसमें कोई चेंजेस नहीं कर पाएगा। अब ये देखिए हाइड एंड लॉक, मतलब इसमें ये दोनों सिस्टम आपको मिलेगा। हाइड एंड लॉक मीन्स आपकी फाइल हाइड भी हो जाएगी आपके सिस्टम से और लॉक भी हो जाएगी। तो चलिए हम लोग सबसे पहले क्या करके देखेंगे। चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे हाइड वाला ऑप्शन ले लेते हैं और हाइड वाला ऑप्शन लेने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमारी जो फाइल थी यहाँ से वो हाइड हो चुकी है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। अभी वो यहाँ पे आपको वो फाइल यहाँ पे नहीं दिखेगी, देख रहे हैं। तो जैसे कि अभी सपोज that बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि यार ये तो हाइड करने के बाद फाइल हमारी कैसे मिलेगी। तो सेम थिंग, आपको अगर आपने आपकी जो फाइल है उसको आपने हाइड कर ली है, तो देखिए ये मैंने बंद किया। अभी मैं चाहता हूँ कि मेरी जो फाइल है वो फिर से मुझे देखने के लिए चाहिए, तो आपको नॉर्मली क्या करना है, इसे फोल्डर जो सॉफ्टवेयर है उस पर आपको क्लिक करना है और सॉफ्टवेयर पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको लॉगिन पासवर्ड पूछेगा। तो आपको ध्यान रखना है कि जो पासवर्ड आप डाले हैं मास्टर पासवर्ड, उसको आपको ध्यान में रखना है और फिर से इसको आपको लॉगिन करना है। और फिर से चाहते हैं कि आपकी जो फाइल है यहाँ पे वो दिखने लगे, तो आपको यहाँ पे अनप्रोटेक्टेड करके, और जैसे आप अनप्रोटेक्टेड करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी जो फाइल है नॉर्मल इस तरह से ओपन हो जाएगी। तो ये आपका हो गया हाइड वाला सिस्टम। अभी ये लॉक वाला सिस्टम, जैसे कि अभी आपको इसको यहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप ये देख सकते हैं लॉक वाला हम लोग ने ऑप्शन लिया है और फाइल को हम लोग जाएंगे वहाँ पे और ये देखिए इस प्रकार से आपकी जो फाइल है यहाँ पे ये लॉक हो चुकी है। अभी ये कोई भी नहीं, यहाँ से आपकी जो फाइल है उसको कोई भी एक्सेस नहीं कर पाएगा। तो इस फाइल को आपको एक्सेस अगर करना है, जैसे कि अभी तो ये हमने लॉक किया है, बट इसमें पासवर्ड वाला भी जो सिस्टम आता है वो भी है। तो फाइल आपकी अभी ये पूरी तरह लॉक हो गई है और कोई भी अगर इस फाइल को खोलना चाहेगा तो नहीं खोल पाएगा। अभी चलिए हम लोग चलते हैं रीड ओनली। तो रीड ओनली मैंने जैसे कि आपको पहले भी बताया था कि रीड ओनली मीन्स कि आपकी जो फाइल है वो खुलेगी, ये देख सकते हैं आप, फाइल आपकी यहाँ पे ओपन होगी, बट उसमें कोई चेंजेस वगैरह अगर करना है, डिलीट वगैरह करना है, तो ये सब चीज़ उसमें नहीं हो पाएगी। चलिए हम लोग ये वाली जो फाइल है, ये फाइल को हम लोग ये फाइल को डिलीट करने की यहाँ से कोशिश करते हैं और फिर देखते हैं यहाँ पे क्या होता है।
तो जैसे हम लोग ने यहाँ पे देखिए ये क्लिक किया और कंटिन्यू पे ये किया, तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं you need permission to perform this action. तो आप किसी भी फाइल को यहाँ से डिलीट भी नहीं कर पाएंगे और आपकी फाइल यहाँ पे पूरी की पूरी सेफ रहने वाली है। अगर मैं चाहता हूँ कि इस फाइल में कुछ एडिट कर लूँ, सपोज मैंने ये फाइल ओपन किया और ये फाइल में ओपन करने के बाद यहाँ पे मैं कुछ अगर नंबर 4 डाल के और मैं सोचता हूँ कि ये फाइल को मैं यहाँ पे इसको सेव कर लूँ, तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पे ये जो है कि इस प्रकार का यहाँ पे आपको प्रॉब्लम करेगा और आपको यहाँ पे ये कहेगा कि आप नई फाइल बनाइए। अगर आप सेम फाइल को उसको रिप्लेस करने जाएंगे तो ये देखिए आपने फाइल में एडिट किया और एडिट करने के बाद आप जैसी फाइल को सेव करने जाएंगे तो यहाँ पे ये देख सकते हैं you don't have permission to open the file, see the owner of the file और an administrator to obtain permission. तो ये सीधी सीधी बात है कि आपकी फाइल को यहाँ पे ये जो है कि एडिट नहीं करने देगा। चलिए हम लोग चलते हैं अब दूसरे ऑप्शन की तरफ। तो जैसे कि मैंने आपको रीड ओनली वाला भी बता दिया, अभी हाइड एंड लॉक। तो हाइड एंड लॉक का जैसे जैसे आप सीधा मतलब देख सकते हैं कि आपकी हाइड और एंड लॉक का मतलब क्या होता है कि फाइल हाइड हो जाएगी और प्लस लॉक भी हो जाएगी। चलिए हम लोग अब पासवर्ड वाले ऑप्शन पे चलते हैं। जैसे हम लोग पासवर्ड वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको दो तरह का पासवर्ड मिलेगा। एक तो आपको मिलने वाला है डिफॉल्ट पासवर्ड, यानी कि जो आपका मास्टर पासवर्ड होगा वही पासवर्ड आपका जो है कि यहाँ पे आपको ओके कर देना है। जैसे कि अगर आपने मान लीजिए ये आपने पासवर्ड को यहाँ पे ओके किया तो आपको जो आपने डिफ़ॉल्ट पासवर्ड रखा है उसी से आपकी फाइल खुलेगी। बट आप चाहते हैं कि आपका जो फाइल हो वो डिफरेंट पासवर्ड यहाँ पे हो, तो आप डिफरेंट पासवर्ड भी यहाँ पे लगा के और हिडन कुछ हिंट वगैरह भी यहाँ पे आप दे के फाइल को आप सेव कर पाएंगे। तो चलिए मैं एज ए डिफ़ॉल्ट ही रहने देता हूँ और एज ए डिफ़ॉल्ट रहने के बाद मैं इसको ओके करता हूँ। और यहाँ पे हम लोग अब देखेंगे कि हमारी जो फाइल है यहाँ पे लॉक हुई है या फिर नहीं। तो हम लोग फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे और फाइल ये देखिए फ्रेंड्स, अभी इस प्रकार का जो है कि हमारे फाइल में लॉक लग चुका है और हम लोग चाहते हैं कि इस फाइल को ओपन करना है तो नॉर्मली हम लोग पासवर्ड डालेंगे। पासवर्ड डालने के बाद हम लोग यहाँ पे जो है कि पासवर्ड को फाइल को ओपन कर पाएंगे। तो चलिए मैं पासवर्ड यहाँ पे डाल देता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, अभी जैसे मैंने यहाँ पे पासवर्ड डाला और ये मेरी जो फाइल है यहाँ पे ये ओपन हो चुकी है। तो इस प्रकार से आप अपने जो फोल्डर है या और जो फाइल है उसको आप सिक्योर कर पाएंगे। अब आते हैं हम लोग सॉफ्टवेयर के ऊपर कि कोई कोई सोचेगा कि सर किसी ने अगर ये सॉफ्टवेयर को डिलीट कर दिया तो, या फिर किसी ने जाके कंट्रोल पैनल से वहाँ से अनइंस्टॉल कर दिया तो। चलिए हम लोग चलते हैं कंट्रोल पैनल में और वहाँ पे भी जाके देखेंगे कि अगर कोई चाहता है, कोई बंदा या फिर जिसके पास ये लैपटॉप है या फिर जो अभी प्रेजेंट में एक्सेस कर रहा है वो चाहता हो कि आपका ये जो सॉफ्टवेयर है इसको यहाँ से निकाल दे, अनइंस्टॉल कर दे। तो ये देखिए, जैसे मैंने यहाँ पे अनइंस्टॉल वाले ऑप्शन पे क्लिक किया और क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पे ये देख सकते हैं कि यहाँ पे ये पासवर्ड प्रोटेक्टेड है। जब मास्टर जो पासवर्ड है वो आपका, जब तक ये पासवर्ड आप यहाँ पे नहीं डालेंगे तब तक आपका जो ये सॉफ्टवेयर है वो अनइंस्टॉल नहीं हो पाएगा। तो आपकी जो फाइल है पूरी तरह यहाँ पे सिक्योर होने वाली है और ये जो सॉफ्टवेयर है आपको बिल्कुल फ्री मिलने वाला है। बहुत ही तगड़ा सॉफ्टवेयर है और ये जो है कि आप में आपकी जो फाइल है वो जो है कि कहीं पे लॉस नहीं होने देती है। फाइल आपके जो है कि एकदम पूरी सिक्योरिटी के साथ आपके सिस्टम में पड़ी रहेगी। सो इसी तरह का वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगा हो और वीडियो आपके काम का हो और आपका कुछ काम हुआ हो तो प्लीज़, हम इतनी मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए, प्लीज़ अगर एक प्यारा सा आप लाइक कर देंगे और इसी तरह का वीडियो अगर देखना है तो चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। So thanks for watching.